एक राजा ने अपने राज्य की एक सड़क में एक बड़ा सा पत्थर रखवा दिया और वह खुद छिप गया यह देखने के लिए कि देखें कौन इस पत्थर को हटाता है। उसके राज्य के कई बड़े बड़े लोग और मंत्री उस रास्ते पर से गुजरे, परंतु उनमें से किसी ने भी उस पत्थर को हटाने की कोशिश नहीं की। हर कोई किसी दूसरे के उस पत्थर को हटाने की राह देख रहा था। थोड़ी देर बाद वहाँ से एक सब्ज़ी बेचने वाला निकला, जो ठेले में सब्ज़ियाँ रखकर उन्हें बेचने जा रहा था। उसने जब उस पत्थर को रास्ते में पड़े देखा तो सोचा कि कोई उस पत्थर से टकरा कर गिर ना जाए, इसलिए इसे रास्ते से हटा देता हूँ। और उसने अपना ठेला किनारे रखा और उस पत्थर को हटाने लगा। पत्थर बहुत भारी था और सब्ज़ी वाले से हट नहीं रहा था, परंतु फिर भी उसने थोड़ा थोड़ा सा उठाकर किसी तरह उसे रास्ते से हटा दिया। जब सब्ज़ी वाला अपना ठेला लेकर आगे बढ़ने लगा तो उसने देखा कि उस जगह पर जहाँ पर पत्थर रखा था, एक छोटी सी थैली रखी हुई थी। उसने उसे जब खोल कर देखा तो पाया कि उसमें कुछ सोने के सिक्के हैं और राजा के द्वारा लिखा गया एक पत्र है, जिसमें लिखा था कि यह इनाम उस व्यक्ति के लिए है जो पत्थर को रास्ते से हटा देगा। उसने खुश होकर उस इनाम को अपने पास रख लिया। रास्ते में पत्थर, यानी अड़चन खड़ी करने वाले तो कई मिलते हैं, पर दूसरों की राहों से पत्थर हटाने का कार्य कुछ ही लोग करते हैं। जब हम भी दूसरों की राहों से पत्थर हटाने का कार्य करेंगे तो इनाम हमें भी अवश्य मिलेगा, क्योंकि वचन भी हमें सिखाता है कि हमें सिर्फ़ अपने ही हित की नहीं, वरन दूसरों के हित की भी चिंता करनी चाहिए।